Tell me pretty lies, look me in the face.
Hello friends, आज के हमारी वीडियो का टॉपिक है tuples. यानी कि जैसे कि मैंने आपको कहा था मेरी प्रीवियस वीडियो के अंदर कि जैसे ही हमारी लिस्ट की जो हमारी playlist है या उसका जो टॉपिक्स है या उसके जो ऑपरेशंस जो भी हमने अप्लाई करे उनकी videos ख़त्म होगी, हमारी नेक्स्ट videos रिलेटेड होंगी tuple से। तो आज के इस वीडियो में हम जो है tuples के introduction से स्टार्ट करेंगे और धीरे धीरे की हमारे आने वाली videos के अंदर हम tuples के अंदर जितने भी ऑपरेशंस अप्लाई हो सकते हैं हमारे python के आईडीएलई के अंदर, उनको फॉलो करते हुए उनकी videos पे वर्क करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Introduction to tuples और how to create tuples in python IDLE. तो सबसे पहले हम Introduction करते हैं tuple का, यानी tuple होता क्या है उसका मीनिंग जानते हैं। तो जो हमारा python है उसके अंदर जो tuple हमारा एक टॉपिक है वो बेसिकली होता क्या है, तो इसकी डेफिनेशन की तरफ चले तो इसकी डेफिनेशन जो कहती है हमें, the python tuples are sequences that are used to store a tuple of values of any type. यानी कि python के अंदर जो हमारे tuples है वो बेसिकली एक सीक्वेंसेस होते हैं। सीक्वेंसेस का मीनिंग यहाँ पे है कि हम किसी भी टाइप का कोई भी डाटा जो है हमारे tuples के अंदर स्टोर कर सकते हैं जिसमें हमारी कोई लिमिट नहीं होती। तो हमारे python के जो tuples है वो सीक्वेंसेस होते हैं जो कि क्या करेंगे, किसी भी डाटा को या tuple को स्टोर करने में हेल्प करेंगे। और वो tuple की जो वैल्यूज़ हो सकती हैं वो क्या हो सकती हैं, वो एनी टाइप हो सकती है, यानी वो किसी भी टाइप की हो सकती है। तो ये इसकी एक सिंपल डेफिनेशन थी, the python tuples are sequences that are used to store a tuple of values of any type, यानी किसी भी टाइप की वैल्यूज़ को जो अपने अंदर स्टोर कर सकता है। Tuple होते किस टाइप के हैं, मैंने यहाँ पे बोल तो दिया आपको कि ये किसी भी टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, लेकिन हमारे tuple जो है वो इम्यूटेबल होते हैं। जैसे कि मैंने आपको मेरी स्टार्टिंग की कुछ videos में भी एक्सप्लेन कर रखा है कि इम्यूटेबल और म्यूटेबल में difference क्या है। तो tuples जो हैं वो इम्यूटेबल होते हैं, लेकिन मैं आपको रिमाइंड कराता हूँ म्यूटेबल वो होते हैं जिनकी वैल्यूज़ को हम चेंज कर सकते हैं और इम्यूटेबल वो होते हैं जिनकी वैल्यूज़ को हम चेंज नहीं कर सकते। तो tuple हमारे इम्यूटेबल हो सकते हैं और जैसा कि इसने यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया हुआ है कि you can not change the elements of a tuple in a place. ये था हमारा tuple का Introduction, जिसमें हमने क्या जाना, tuple की डेफिनेशन और tuple का बेसिकली टाइप की वो म्यूटेबल टाइप है इम्यूटेबल टाइप है। इसकी tuple की जितनी भी डिटेलिंग है हम हमारी आने वाली videos के अंदर कवर करेंगे और उनके हर एक ऑपरेशंस को हम हमारे python के आईडीएलई में अप्लाई करेंगे। लेकिन अब हम जो है tuple की शुरुआत करते हैं हमारी इसी वीडियो के अंदर creating tuple से, यानी कि tuples को हम create कैसे करेंगे।
जैसे कि हमने हमारी प्रीवियस videos या प्रीवियस जो भी हमारी एक प्रॉपर लेक्चर सीरीज़ थी हमारी लिस्ट की या फिर स्ट्रिंग की, उसमें हमने क्या किया था, लिस्ट का या स्ट्रिंग का इंट्रोडक्शन दिया और उनको फिर स्टार्ट किया कि उनको create कैसे कर सकते हैं। तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, tuples के इंट्रोडक्शन के साथ साथ हमारे tuples को create करना भी सीखेंगे कि हम tuples को create कैसे कर सकते हैं। तो इसको भी हम समझते हैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन के साथ। Creating tuple is similar to list creation. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि tuple को create करना बिल्कुल सिमिलर है लिस्ट को create करने की तरह, but here you need to put a number of expressions in parenthesis. लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना होगा, उन पैरेंथेसिस के अंदर या ब्रैकेट्स के अंदर हमें कुछ number of expressions, number of expressions मतलब कुछ नंबर ऑफ वैल्यू वेरिएबल्स, कुछ ना कुछ हमें इन पैरेंथेसिस के अंदर पुट करना होगा इन राउंड ब्रैकेट्स के अंदर। तो जैसे कि इसने यहाँ पे एक्सप्लेन कर रखा है, that is use round brackets to indicate the start and end of a tuple and separate the items by commas. तो जो हमारे लिस्ट के अंदर एक जनरल फॉर्मेट था हमारी लिस्ट को create करने का, उसमें क्या था कि हम स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज़ करते थे। यहाँ हम कौन से ब्रैकेट्स का यूज़ करेंगे, यहाँ हम यूज़ करेंगे राउंड ब्रैकेट्स का। किसके लिए? जो कि इंडिकेट करेगा हमारे tuple की स्टार्टिंग के लिए। जैसे ही हम हमारा फर्स्ट राउंड ब्रैकेट ओपन करेंगे, हमारा जो tuple है उसका फर्स्ट ब्रैकेट ओपन होते ही हमारा python समझ जाएगा या वो इंडिकेट करेगा कि हमारे tuple की क्रिएटिंग का जो स्टार्टिंग है वो यहाँ से स्टार्ट हो चुकी है। और जैसे ही कुछ एलिमेंट्स प्रोवाइड करने के बाद हम हमारे इस राउंड ब्रैकेट को या इस ब्रैकेट को क्लोज करेंगे तो हमारा python या यूज़र जो है वो समझ जाएगा कि हमारे वो है क्या है, एंड ऑफ tuple है, यानी अब जो हमारा tuple है वो एंड हो जाएगा। और अब उसके अंदर के जो भी एलिमेंट्स है या आइटम्स है उन्हें हम कैसे सेपरेट करेंगे, उसको सेपरेट करना बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने लिस्ट क्रिएशन में किया था कि कॉमा से हम जो उनके आइटम्स को एलिमेंट्स को सेपरेट करेंगे। तो यहाँ पे आप एक एग्जांपल देख सकते हैं। इस एग्जांपल के बाद हम हमारे आईडीएलई में चल के हमारे कुछ एग्जांपल्स करेंगे creating tuples के। तो जैसा कि यहाँ पे स्लाइड्स पे गिवन है, एक ब्रैकेट ओपन है और उसके अंदर टू कोमा फोर कोमा सिक्स, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया आइटम्स को सेपरेट करेगा कोमा, तो टू कोमा फोर कोमा सिक्स उस ब्रैकेट ओपन होने के बाद हमने लिखा और ब्रैकेट को क्लोज कर दिया, और जैसे हमने एंटर हिट करा ये हमारा क्या बन गया, tuple बन गया। सिंपल स्ट्रिंग जैसे हमारे इन्वर्टेड कोमा के अंदर होता है, इसी तरह हमारा जो tuple है वो किस फॉर्म में है, ब्रैकेट्स की फॉर्म में है। ये था एक न्यूमेरिकल tuple जिसके अंदर कुछ न्यूमेरिक वैल्यू थी। इसी तरह हमारा एक जो है ये tuple है जो क्या है, एक तरीके से स्ट्रिंग्स वैल्यू को स्टोर कर रहा है। तो इसमें हमने क्या किया, ए बी सी हमारे पैरेंथेसिस के अंदर, या हम हम बोल सकते हैं हमारे इन्वर्टेड कोमा के अंदर। इन्वर्टेड कोमा हमारे स्ट्रिंग को शो करेगा। A B C D E F comma से सेपरेट किया इन दोनों स्ट्रिंग्स को, या इन दोनों इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो भी हमने टाइप किया एक स्ट्रिंग पर्टिकुलर हमारा डाटा टाइप जो है उसे टाइप किया, वो हमारा क्या होगा, इन्वर्टेड कोमा के अंदर होगा। ये हमारा आ गया ब्रैकेट के अंदर डाल दिया हमने राउंड ब्रैकेट के अंदर, तो ये हमारा काउंट होगा एज ए Tuple. तो किसी भी तरीके से हम हमारे ब्रैकेट को ओपन एंड क्लोज करते हैं तो वो हमारे Tuple create हो जाएगा बेसिकली। अब मैंने उसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं भी डाले और ब्रैकेट ओपन करके क्लोज कर दिया तो भी हमारा एक Tuple create होगा। उस Tuple का नेम होगा हमारा एम्प्टी Tuple. तो इसको हम हमारे आईडीएलई के अंदर देखते हैं कि हम tuples को create कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक वेरिएबल लिया ए, और जैसा मैंने अभी आपको बताया राउंड ब्रैकेट से हम हमारे Tuple की स्टार्ट करते हैं, और उसके अंदर मैंने हमारे कुछ न्यूमेरिक वैल्यूज़ रखी twelve, twenty four, thirty six, forty eight और सिक्सटी। ये हमारे कुछ फाइव न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं हमारे एक वेरिएबल ए के अंदर। अब पता कैसे चले कि जो ए वेरिएबल जो वैल्यू स्टोर कर रहा है वो है किस टाइप की, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे हमारे टाइप एक हमारा function होता है उसका यूज़ किया और उसके अंदर मैंने उस ए वेरिएबल को रखा। अब ये जो हमारा टाइप function है ये बता देगा कि जो ए वेरिएबल है वो किस टाइप की वैल्यू को स्टोर कर रहा है। तो जैसे कि इसने हमें एक्सप्लेन किया जो ए वेरिएबल है वो क्लास Tuple को शो कर रहा है या होल्ड कर रहा है, यानी इसका मतलब है कि जो हमारा ए वेरिएबल है वो Tuple वैल्यू को स्टोर कर रहा है। ये तो था हमारा कुछ न्यूमेरिक Tuple. अब इसी तरह मैं एक बी वेरिएबल के अंदर कुछ अल्फ़ाबेटिकल स्ट्रिंग मैं कुछ लूँ तो हम चेक करते हैं कि हमारा जो टाइप function है वो एक्सप्लेन कर पाएगा नहीं कि ये किस टाइप का Tuple या फिर किस टाइप की वैल्यू को वेरिएबल बी जो है वो होल्ड कर रहा है। तो उसके लिए भी मैंने हमारे टाइप function का यूज़ किया और इसने भी जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक्सप्लेन कर दिया कि ये भी जो है Tuple टाइप है। अगर मैं इसी बी को इन स्क्वायर ब्रैकेट्स में रख दूँ और फिर मैं हमारे टाइप function की हेल्प से उस बी वेरिएबल की वैल्यू को चेक कराऊं तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसने हमें एक्सप्लेन कर दिया कि ये जो टाइप है तो लिस्ट का है। तो अगर हमें कुछ भी कुछ भी वैल्यू हमें हमारे Tuple के अंदर create करनी है तो हम सिंपली हम round brackets open and close कर देंगे और उसके अंदर एलिमेंट्स को प्रोवाइड कर देंगे। अगर हमने एलिमेंट प्रोवाइड्स किए तो उसका टाइप Tuple है और एलिमेंट्स नहीं प्रोवाइड किए तो भी उसका टाइप जो है Tuple है, लेकिन उस Tuple का जो टाइप है वो क्या हो जाएगा, एक एम्प्टी Tuple हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले।